દેશભરમાં છેડતી અને બળાત્કારના બનાવો વધી રહ્યા છે, ત્યારે બાળકીઓ આ પ્રત્યે સજાગ થાય તે માટે Surat ની અલગ અલગ શાળાઓમાં સેલ્ફ ડિફેન્સની તાલીમ આપવામાં આવી, જેમાં બેડ ટચની સમજ આપવામાં આવી. આ સાથે આવા ગંભીર સમયે હેલ્પલાઇન નંબર પર સંપર્ક કરવા પણ સમજાવવામાં આવ્યું હતું.
कि सेफ्टी के लिए, सिक्योरिटी के लिए जो बच्चों के साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट होते हैं हमारी सोसाइटी के अंदर और हमारे रिलेटिव्स के द्वारा ही किए जाते हैं, या वो बच्चे कहीं शॉप पर कुछ शॉपिंग करने गए, कुछ सामान खरीदने गए, उनके साथ इस तरह के जो भी हैरेसमेंट होते हैं, उन सबसे बच्चों को अलर्ट करने के लिए जनरली हमारे यहाँ पर ऐसा सिस्टम है कि एक पेरेंट्स के और बच्चे के बीच में एक डिस्टेंस रहती है और उनके साथ जो ओपन डिस्कशन होना चाहिए वो नहीं हो पाता। उसी तरह स्कूल के अंदर टीचर्स है, वो भी एक ओपन डिस्कशन नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं कोई ना कोई हेजिटेशन है। और ये मैं मानता हूँ कि आज ऐसा टाइम आ गया कि इस हेजिटेशन को हमें दूर करना पड़ेगा। हमारे बच्चों के साथ हमें ओपन डिस्कशन जो होना चाहिए हर एक चीज़ के बारे में कि क्या आपके लिए अच्छा है, क्या आपके लिए बुरा है, वो ओपन डिस्कशन होना ज़रूरी है ताकि बच्चे अपने आप को सेफ फील करें। चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर है, पुलिस कॉन्टैक्ट नंबर है, प्लस अपने पेरेंट्स के नंबर है, ये सब बच्चों को पता होना चाहिए। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं इस चीज़ में मानता हूँ कि कभी भी कोई भी ऐसी दुर्घटना किसी भी बच्चे के साथ हो तो इमीडिएट बच्चे को चिल्लाना चाहिए।
આજે આપણો જે પ્રોગ્રામ છે એમનો હેતુ મુખ્ય એવો છે કે આજે જે રેપની ઘટનાઓ વારંવાર બને છે તો જે દીકરીઓ છે, ગર્લ ચાઇલ્ડ છે તે અનસેફ છે. તો આજે દીકરીઓને એ ચાઇલ્ડને પોતાની સુરક્ષાની જાણકારી હોવી જોઈએ. એના માટે એફએફડબલ્યુસીના સહકારથી સ્કૂલમાં અમે આ આયોજન કરેલું છે અને દરેક દીકરીઓને કઈ રીતે પ્રોટેક્શન લેવું, કઈ રીતે હેલ્પલાઇન છે એમનો કોન્ટેક્ટ કરી અને પોતાની હેલ્પલાઇન દ્વારા પોતાની સુરક્ષા જાળવવી એ હેતુથી અમે આજે આ કાર્યક્રમનું આયોજન કરેલું છે.